नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश Shivani Astro channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है जिसमें फ्रॉम द वेरी बेसिक से लेके हम एडवांस astrology तक पढ़ेंगे। और अगर आप उस सीरीज को पूरा पढ़ते हैं, मेरे ख्याल से चौंतीस या पैंतीस पार्ट उसके हो चुके हैं, अगर आप उस सीरीज को पूरा पढ़ते हैं तो मुझे आशा है कि आप एक संपूर्ण ज्योतिष बन पाएंगे। और ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए आज अभी जो पीछे खत्म हुई है सीरीज, उसमें मैंने आपको बताया था कि ग्रहों की उच्च और नीच राशि, मूल त्रिकोण राशि क्या है और कैसे उनकी इंपॉर्टेंस होती है। आज हम बात करेंगे कि ग्रहों के दृष्टियां क्या क्या होती है। ग्रहों की दृष्टियों का भी मेन रोल होता है रिजल्ट के प्रेडिक्शन करने में, कुंडली को प्रेडिक्शन करने में ग्रहों की दृष्टि का मेन रोल होता है। तो ग्रहों की दृष्टियां कैसे कैसे होती हैं, कौन सा ग्रह किस किस भाव को देखता है, वो हम जानेंगे आज। क्योंकि हमारे पास नौ ग्रह हैं तो नौ ग्रहों की दृष्टि के बारे में हम लोग जानेंगे कि कौन सा ग्रह किस किस भाव को देखता है। तो देखिए, ग्रहों की दृष्टि के बारे में हमारे जो नौ ग्रह हैं, सूर्य है, चंद्रमा है, मंगल है, बुध है, जुपिटर है, वीनस है, सैटर्न है, राहु है, केतु। तो आप ये तो लगा के चलिए कि हर ग्रह की सातवीं दृष्टि तो होती है, मतलब जहां ग्रह बैठता है वहां से सातवें स्थान को वो देखता ही देखता है। और स्थान कैसे काउंट करते हैं वो मैंने आपको बताया, एंटी क्लॉकवाइज स्थान काउंट होते हैं, एक दो तीन चार करके एंटी क्लॉकवाइज की तो चलें घड़ी की विपरीत दिशा में तो स्थान काउंट होते हैं। अभी मैं आपको कुंडली में दिखा दूंगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। लेकिन सूर्य किसी भी ग्रह की दृष्टि सातवीं जरूर होती है, सातवीं दृष्टि जरूर होती है। कहते हैं कि अगर पहला भाव शिव है तो सातवां भाव शक्ति है, और शिव शक्ति एक दूसरे के पूरक हैं, इसलिए सातवीं दृष्टि हर ग्रह की होती है। सातवीं दृष्टि से हर ग्रह हर भाव को या ग्रह को देखता है। लेकिन उसके अलावा कुछ अलग से दृष्टियां भी प्राप्त हैं। जैसे चंद्रमा को तो, सूर्य को तो सातवीं दृष्टि है, चंद्रमा को सातवीं दृष्टि है, दोनों ग्रहों को एक एक दृष्टि प्राप्त है। मंगल को सातवीं दृष्टि के अलावा चौथी दृष्टि, क्योंकि चौथी दृष्टि क्या होती है आपके चौथा घर और आठवां घर। चौथा घर जनता घर होता है, जनता की सेवा करना, जनता की रक्षा करना, ये मंगल का काम होता है। मंगल सेनापति है राजकीय ग्रहों के मंत्रिमंडल में। तो चौथी और आठवीं ये दो दृष्टि मंगल की और होती हैं जो रखी जाती हैं सात दृष्टि के अलावा, चौथी और आठवीं। बुध की दृष्टि केवल एक होती है, सातवीं दृष्टि होती है। बृहस्पति की दृष्टि तीन होती है, सातवीं के अलावा दो और होती हैं, पांचवी और नवी। पांचवा घर जो होता है संतान का होता है, और गुरु जो है वो संतान का कारक है। नवा घर जो होता है वो धर्म का होता है, गुरु जो है वो धर्म का कारक भी है। तो पांचवी और नवी दृष्टि भी गुरु की होती है, और सातवीं दृष्टि तो उनकी होती होती है। शुक्र की दृष्टि केवल सातवीं होती है। तो अब ये आप देखिए कि सूर्य, चंद्रमा, बुध और शुक्र, ये चार ग्रह ऐसे हैं जिनकी सिर्फ सातवीं दृष्टि है।
शनि, शनि की भी तीन दृष्टियां हैं, एक तो सातवीं तो है ही दृष्टि उसकी, उसके अलावा तीसरी दृष्टि भी है और दसवीं दृष्टि भी है। कर्म भाव पे भी पड़ती है दृष्टि, दृष्टि क्योंकि कर्म का कारक भी होता है शनि, तो दसवीं दृष्टि भी उनकी मानी जाती है। राहु और केतु की दृष्टियां के बारे में काफी विभिन्न मत है, लेकिन फिर भी हम लोग लेते हैं राहु केतु की दृष्टि को लिया जाता है और राहु केतु की दृष्टि को वही दृष्टि माना जाता है जो कि बृहस्पति की दृष्टि मानी जाती है। क्योंकि जब ग्रह पीड़ित देखे जाते हैं, हम लोग देखते हैं कुंडली के अंदर कि कौन सा ग्रह पीड़ित है और कितने ग्रहों से पीड़ित है। अगर कोई भी ग्रह दो या दो से अधिक ग्रहों से पीड़ित हो या कोई भी भाव दो या दो से अधिक ग्रहों से पीड़ित हो तो उस भाव की या उस ग्रह की हानि होगी। तो इसलिए राहु केतु का भी हम लोग लेते हैं जब पीड़ित ग्रह देखते हैं या पीड़ित भाव देखते हैं। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, तीन दृष्टि और होती है, one fourth, two fourth, three fourth. ये दृष्टि थोड़ी कंफ्यूजिंग नहीं है, लिया जाता है इनका, लेकिन आप इनको चलिए मान के चलिए, सुन केवल याद कर लीजिए। अगर आपको याद ना रहे, ना भी रहे ये प्रेडिक्शन में तो कोई दिक्कत नहीं है। प्रेडिक्शन में तो जो दृष्टि मैंने आपको पीछे बताई है उन्हीं का प्रयोग होना है। इन दृष्टियों का तो आप केवल एक सीख के चलिए, इनका प्रयोग करने की जरूरत आपको प्रेडिक्शन के अंदर नहीं है। ठीक है, तो वन फोर्थ दृष्टि जो होती है वो होती है कि हर ग्रह की एक वन फोर्थ दृष्टि भी होती है, वो तीसरे भाव पे और दसवें भाव पे। कोई भी ग्रह हो, चाहे वो सूर्य हो, चंद्रमा हो, कोई भी, वो तीसरे और दसवें भाव को भी देखेगा, क्योंकि वन फोर्थ दृष्टि से। टू फोर्थ दृष्टि से वो पांचवें और नौवें भाव को भी देखेगा, कोई भी ग्रह हो, चाहे उसकी तीन दृष्टि ऑलरेडी हो, तो पांचवें नौवें भाव को भी उसने देखना है। जैसे मंगल की दृष्टि चार, सात और आठ है, तो वो पांचवें नौवें भाव को भी देखेगा टू फोर्थ दृष्टि से। थ्री फोर्थ दृष्टि से भी चौथे और आठवें भाव को देखा जाता है। लेकिन ये दृष्टियां एक प्रेजेंटेशन के रूप में मैंने बनाई जरूर हैं, लेकिन मैं फिर भी आपसे यही कहूंगा कि इनसे आप कंफ्यूज ना हो। आपको जो दृष्टियां बताई गई हैं पिछली स्लाइड में, उन दृष्टियों को याद रखें और उन्हीं के थ्रू प्रेडिक्शन करें तो बहुत अच्छा रहेगा, उनसे रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं। ये कुंडली के अंदर केंद्रीय प्रभाव के काम में आती है ये दृष्टियां। जब मैं कुंडली में केंद्रीय प्रभाव आपको पढ़ाऊंगा तब आपको मैं बताऊंगा कि इन दृष्टियों का क्या प्रयोग होता है। अब जैसे ये कुंडली देखिए, इस कुंडली में अगर हम पूछें कि शनि कहाँ देख रहा है, तो शनि की तीन दृष्टि होती है। मैंने बताया था कि जो कुंडली के भाव हैं वो एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं। ये पहला भाव, ये दूसरा भाव, ये तीसरा भाव, चौथा भाव घड़ी की विपरीत दिशा में, ये पांचवा भाव, ये छठा, ये सातवां, आठवां, नवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां। कुंडली के टोटल बारह भाव होते हैं, वो एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं सारे भाव। ये मैंने आपको बताया हुआ है। अब शनि यहाँ बैठा है, अगर हमसे कोई पूछे भाई शनि कहाँ देख रहा है, किस भाव को देख रहा है शनि, किस ग्रह को देख रहा है शनि, तो हम कहेंगे कि शनि देख रहा है सातवीं दृष्टि से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और सात।
सातवीं दृष्टि शनि की होती होती है। तो सातवीं दृष्टि से शनि नवे भाव को देख रहा है। आठ नंबर राशि से कंफ्यूज मत कीजिए, भाव नौ है ये, राशि यहाँ पे आठ है क्योंकि लगन मंगल बारह नंबर का है, लेकिन ये भाव नौ ही है क्योंकि हम यहाँ से गिनेंगे एक से तो ये नौवा भाव आएगा। तो नवे भाव को देख रहा है, यानी बृहस्पति को देख रहा है, शनि जुपिटर को देख रहा है। तो शनि दो जगह देख रहा है, एक तो जुपिटर ग्रह को देख रहा है सातवीं दृष्टि से और साथ ही में नवे भाव को भी देख रहा है। अब शनि की दो दृष्टि और होती है, कौन कौन सी? तीसरी और दसवीं। तो शनि तीसरी दृष्टि से कहाँ देख रहा है? एक, दो, तीन, पांचवें भाव को देख रहा है और केतु को देख रहा है। तो शनि अपनी तीसरी दृष्टि से पांचवें भाव एवं केतु को देख रहा है। सातवीं दृष्टि से मैंने आपको बताया कि बृहस्पति को नवे भाव को वो देख रहा है। फिर दसवीं दृष्टि भी शनि की होती है। तो अगर दस काउंट करें शनि से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, यानी शनि यहां भी देख रहा है। कौन से भाव को? बारहवें भाव। शनि बारहवें भाव को भी देख रहा है, लेकिन यहाँ पे चूंकि कोई ग्रह नहीं है इसलिए कोई फर्क नहीं, ग्रह को कोई नहीं देख रहा है, बट शनि बारहवें भाव को भी देख रहा है। इसी प्रकार अगर हम सूर्य की दृष्टि की बात करें तो सूर्य की दृष्टि होती है सातवीं, यानी सूर्य अपने से सातवें स्थान को देखता है या सातवें स्थान में बैठे ग्रह को देखता है। तो सातवां स्थान देखिए सूर्य से, ये सूर्य है, यहां से सातवां गिनिए, एक जिससे गिन रहे हैं उसको भी काउंट करना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और सात, यानी आठवां भाव। ये आठवां भाव हो गया, यानी आठवें भाव को भी देख रहा है। सात नंबर राशि से कंफ्यूज ना करें, भाव ये आठवां है। तो सूर्य जो है अपनी सातवीं दृष्टि से आठवें भाव को देख रहा है। अब अगर हम शुक्र का लें, देखिए शुक्र, देखिए शुक्र कहाँ देख रहा है, तो शुक्र जो है वो अपनी सातवीं दृष्टि से कहाँ देख रहा है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, यानी सातवें भाव को ही शुक्र देख रहा है और साथ में चंद्रमा को भी शुक्र देख रहा है। शुक्र जो है वो सातवें भाव को देख रहा है और चंद्रमा को भी देख रहा है। फिर आइए बुध के ऊपर, बुध की दृष्टि कौन सी होती है? हमने बताया कि सूर्य, बुध, शुक्र और चंद्रमा, इनकी दृष्टि सिर्फ सातवीं होती है। तो बुध की दृष्टि सिर्फ सातवीं होती है, तो बुध केवल सातवीं दृष्टि से देखेगा। तो सातवीं दृष्टि कौन सी हुई बुध की? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, यानी बुध भी सातवें भाव को देख रहा है और चंद्रमा को देख रहा है। इसी प्रकार से हम लोग राहु और मंगल केतु का भी निकाल सकते हैं कि राहु केतु पांचवी, सातवीं, नवीं दृष्टि से कहां कहां देख रहे हैं। तो ये कुंडली है ये बताने के लिए कि किस तरीके से हम लोग दृष्टि का प्रभाव देखते हैं। ये भी एक बार चार्ट है, इसके अंदर भी आप देख सकते हैं। जैसे राहु का देखना चाहें आप, राहु का मैं आपको दिखा देता हूं। ये राहु है यहाँ बैठा हुआ, तो राहु की दृष्टि कौन कौन सी होती है? पांचवी, सातवीं, व नवी। तो पांचवी दृष्टि से कहाँ देखेगा? तो मैंने कहा कि एंटी क्लॉकवाइज काउंटिंग स्टार्ट करनी है, तो यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज काउंटिंग स्टार्ट करो, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, यानी पांचवी दृष्टि से राहु जो है वो बृहस्पति ग्रह को देखेगा, शुक्र ग्रह को देखेगा और शुक्र ग्रह को देखेगा और दूसरे भाव को देखेगा। सातवीं दृष्टि से राहु पांच, छह, सात केतु को देखेगा और चौथे भाव को देखेगा। नवी दृष्टि से राहु चौथे भाव को देखेगा, सात यहां तक हो गया, आठ और नौ यानी कि छठे भाव को देखेगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने राहु और केतु की दृष्टि को भी ध्यान में रखना है और संज्ञान में रखना है। तो ये था दृष्टि के बारे में जो मैं आपको बताना चाहता था, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखिए। और दृष्टि अगर आपने ध्यान में रखी तो आप बिल्कुल रिजल्ट निकाल सकते हैं, प्रेडिक्शन कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, क्योंकि दृष्टियों का प्रभाव बहुत पड़ता है। अशुभ ग्रह की दृष्टि भाव में भाव की हानि करती है, अशुभ ग्रह की दृष्टि अशुभ होती है, शुभ ग्रह की दृष्टि शुभ होती है। अशुभ ग्रह कौन कौन से हैं वो मैंने आपको बताए हैं कि सूर्य, शनि, मंगल, राहु, केतु, ये सब अशुभ ग्रह हैं। और शुभ ग्रह जो हैं वो गुरु, शुक्र, चंद्रमा अगर पक्ष बली हो और बुध अगर अकेला बैठा हो तो ये शुभ ग्रह हैं। तो शुभ ग्रहों की दृष्टि शुभ और अशुभ ग्रहों की दृष्टि अशुभ होती है, इसलिए दृष्टियों का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। आशा करता हूं आपको मेरा ये प्रेजेंटेशन समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा एक जरूरी सूचना यह भी है कि हम लोग एडवांस astrology का एक बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड हों दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। उसके अलावा हम लोग match making, effective match making भी पढ़ा रहे हैं, तो जो इफेक्टिव मैच मेकिंग सीखना चाहते हैं, तीस तारीख से उसका बैच स्टार्ट है, वो भी चाहें तो संपर्क दिए गए नंबर पर कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।